नमस्कार दोस्तो बलेवुड में ऐसे कई कलाकार है जो अपने जमाने में बेहधी बेहतरीं कलाकार रह चुके हैं जिनके चाहने वालों की संख्या लाखों में थी लेकिन आज वो फिल्मी दुनिया से थोड़े दूर हो गए है इसके बावजूद इनके चाहने वालों में कम कम आज हम बात कर रहे हैं अपने जमाने के मशूर और मोस्ट हैंडरसम एक्टर कहे जाने वाले धरमेंदर की जिन पर लड़किया जान चड़ती थी इन्होंने अपने करियर में खुद नाम कमाया और कई सारी सुपर हिट फिल्में भीद दी हैं रोल चाहे फिल्म सत्यकाम क के सीधे साधे इमानदार हीरो का हो या फिल्म शोले के अक्शन हीरो का हो या फिर फिल्म चुपके-चुपके के कॉमेडियन हीरो का सभी को सफलता पूरवक ने भाकर दिखा देने वाले धरमेंदर सिंधियोल अभेने प्रतिभा के धनी कलाकार हैं लेकिन हैरानी की बात त कि धर्मेंदर ने दो बार शादी की और अपनी दोनों पत्मियों को बनाए रखा है उनकी पहली शादी प्रकाश कॉर्स से 19 वर्ष की उम्र में 1954 में हुई उनकी दूसरी शादी बोलेवुड अभिनेतरी हेमा मालेनी के साथ हुई असल में धर्मेंदर का गाउव जिलालुध को धर्मेंदर पसंद आगे और हिंगो रानी जी ने अपनी फिल्म दिल भी तेरा हम ही तेरे के लिए 51 रोपे साइनिंग इमाउन देकर उन्हीं हीरो की भूमिका के लिए अनुबंदू कर लिया पहली फिल्म में नायका कुम कुम थी पहली फिल्म से कुछ विशेश पहचा 1963 से लोगों ने उन्हें जाना पर स्टार बने ओ पी रलेहन की फिल्म फूल और पत्थर 1966 से फिर क्या था इसके बाद धर्मेंदर ने 200 से भी अधिक फिल्मों में काम किया है वहीं आपको बता दे की हाल ही में धर्मेंदर की ऐसी तस्वीरे सामने आई है जिसे देखकर हर को कोई है और इन तस्वीरों की वज़े से वो लगातार चर्चा में बने हुए हैं दरसल इन तस्वीरों में आप साफ साफ देखेंगे कि धर्मेंदर आजकल एक गाव के साधारन व्यक्ति की तरह ही काम करते दिख रहे हैं इतना ही नहीं आप इन तस्वीरों को देखेंगे तो देखेगा कि वो गाव में गाय का दूद निकाल रहे हैं और गाव के एक साधारन व्यक्ति की तरह ही काम कर रहे हैं उन्हें ऐसा देख कर कोई नहीं मान सकता है कि वो एक जमाने में इतने बड़े सुपरस्टार रह चुके हैं बात जो भी हो लेकिन ये तो सच है तो द हूले